Hello friends, welcome to our YouTube channel PHARMACIAN. आज हम बात करने जा रहे हैं ट्रांसडक्शन प्रोसेस के बारे में। तो जो ट्रांसडक्शन प्रोसेस है वो कैसे होता है, ठीक है। हम अब हमको रिकॉल करा देते हैं कि होता क्या है। जो सबसे पहले हमने कॉन्जुगेशन पढ़ा था, तो कॉन्जुगेशन में दो बैक्टीरिया के बीच में पाइलस का फॉर्मेशन होता है। फिर हमने ट्रांसफॉर्मेशन पढ़ा, तो ट्रांसफॉर्मेशन में जो भी इन्वायरमेंट में जो फॉरेन डीएनए होता है उसको कोई भी हमारा कॉम्पिटेंट बैक्टीरिया क्या करता है, उसको अपने में कैरी करता है। अब हम पढ़ने वाले हैं ट्रांसडक्शन। तो ट्रांसडक्शन में क्या होता है, जो हमारा बैक्टीरियोफेज होता है, ठीक है, वो क्या करता है, अगर किसी भी, इसने क्या किया, सबसे पहले ये हमारे वायरस का डीएनए है, ठीक है, इसने क्या किया, किसी एक बैक्टीरिया को इन्फेक्ट किया। तो इन्फेक्ट करने के बाद इसने क्या किया, अपना डीएनए अंदर छोड़ा और अंदर में बैक्टीरिया का डीएनए, ठीक। फिर अंदर जाने के बाद उसने क्या किया, अपना सिंपल सी बात है, अपना मशीनरी बनाएगा। तो अपनी मशीनरी बनाने के वक्त जब इसका पैकिंग होता है ये, है ना, तो पैकिंग हो, होते टाइम ये क्या करता है, बैक्टीरिया के जो डीएनए है उसको अपने अंदर पैक कर लेता है, ठीक है। अब हो गया, इसके अंदर वायरस का डीएनए नहीं है, बैक्टीरिया का डीएनए पैक हो गया है, ठीक है। अब क्या होगा, ये जो अब वायरस है अब मुंह उठा के किसी दूसरे बैक्टीरिया को जाके इन्फेक्ट करेगा, ठीक है। अब दूसरे बैक्टीरिया को जब ये इन्फेक्ट करेगा तो ये जो इस, इसके बाद तो पहले से बैक्टीरिया का डीएनए है तो इसको अंदर डालेगा। तो जैसे ये बैक्टीरिया के अंदर में आएगा तो ये बैक्टीरिया क्या कहेगा, ये बैक्टीरिया ये भी बैक्टीरिया का डीएनए, तो इसको अपने में इनकॉर्पोरेट कर लेगा, ठीक है। तो कुछ इस तरह से प्रोसेस होता है, ठीक। तो जब, हाँ, यहाँ पे जब ये हमारा वायरस क्या करता है, बैक्टीरिया के डीएनए को अपने, अपने में कंटेन करके दूसरे किसी बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करने जाता है, तो इस फेज़ को हम कहते हैं ट्रांसड्यूसिंग फेज, ठीक। इस, इस वायरस को हम बोलेंगे ट्रांसड्यूसिंग फेज, ठीक। तो बोलता है कि it is a method of genetic recombination in which the genetic material is transform from the donor to the recipient cell by means of the bacteriophage, ठीक है। डोनर से रेसिपिएंट में जाएगा, किसकी हेल्प से, बैक्टीरियोफेज की हेल्प से। Discovered by the Singer and the Lederberg in the 1952 in Salmonella typhimurium, ठीक है। साल्मोनेला टाइफी जो है उसमें सबसे पहले डिस्कवर्ड किया गया था। The bacteriophage acquires a portion of portion of the bacterial DNA of the host cell in which it reproduce and then transfer acquired DNA to the another bacterial cell. सबसे पहले क्या करता है, बैक्टीरियोफेज एक्वायर करता है पोर्शन ऑफ बैक्टीरियल डीएनए, किसी भी होस्ट सेल को इन्फेक्ट करके उसमें से क्या कर लेते हैं, पोर्शन ऑफ डीएनए को कंटेन कर लेते हैं, ठीक है। It reproduce and then transfer acquired DNA, फिर उसके बाद जो डीएनए प्रेजेंट है बैक्टीरिया का उसको क्या करता है, ट्रांसफर करता है to the another bacterial cell which it infect, ठीक है। Such bacteriophage is called as a transducing phage, ठीक है। तो उस तरह के बैक्टीरिया को हम क्या कहते हैं, बैक्टीरियोफेज को हम कहते हैं ट्रांसड्यूसिंग फेज, ठीक। तो यहाँ पर जो ट्रांसडक्शन का प्रोसेस है वो दो, दो स्टेप में पूरा होता है, एक होता है जनरलाइज्ड और दूसरा होता है स्पेशलाइज्ड, ठीक है। तो दोनों जो प्रोसेस है उसको पहले हम डायग्राम से समझेंगे।
तो जो हमारा जनरलाइज्ड ट्रांसडक्शन होता है वो हमारा लिटिक साइकिल फॉलो करता है, ये आपको याद रखना है। कैसे, ये हमारा कोई भी फेज़ है, ठीक है, तो इस फेज़ ने क्या किया, अपना जो डीएनए है इस बैक्टीरिया के अंदर में डाला। तो जैसे ही ये बैक्टीरिया के अंदर में इसने क्या किया, phage DNA enter into the host cell bacterium, तो ये क्या करेगा यहाँ पे, सबसे पहले तो अब ये अंदर जाने के बाद इसकी मशीनरी को यूज़ करके खुद रेप्लिकेट होगा, तो रेप्लिकेट होगा और सबसे पहले तो इसके, इसके अंदर रेप्लिकेट होने के लिए इसको, इसको डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा। तो बैक्टीरियल सेल को वो फ्रेगमेंट में पहले तोड़ेगा, ठीक, तोड़ दिया। अब तोड़ने के बाद हाँ, यहाँ पे आप ये समझेंगे कि क्यों, क्यों यहाँ पे हाँ, ये जनरलाइज्ड ट्रांसडक्शन होता है, इसीलिए होता है क्योंकि यहाँ पे एरर आ गया ना आपके, यहाँ पे एरर आ गया। कैसे एरर आया, इसको मतलब कि जो भी बैक्टीरिया का डीएनए था उसको इसने क्या किया, फ्रेगमेंट में तोड़ दिया। अब यहीं से कहानी स्टार्ट होता है कि यही फ्रेगमेंट अब जाके इसके अंदर में पैक हो जाएगा, ठीक है, इसलिए यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि एक एरर स्टेज होता है। तो अब क्या होगा, पैकेजिंग होगा। तो पैकेजिंग होगी, ये जो वायरस है अपने, अपने डीएनए को खुद में कैरी ना करके ये क्या कर लिया, इस बैक्टीरिया के डीएनए को कैरी कर लिया। अब क्या करेगा, बैक्टीरियल डीएनए पोर्शन इसके हेड में पैक है, तो phage containing the portion of bacterial DNA generalised trans, transducing phage भी कहते हैं हम इसको। अब ये क्या करेगा, अब ये नया कोई बैक्टीरिया है उसमें जाके क्या किया, जेनेटिक मटेरियल को अंदर में छोड़ा, ठीक है। फिर क्या होगा, ये जो DNA of the new host cell है, ये न्यू होस्ट बैक्टीरिया का कोई डीएनए है, उसके साथ इसने क्या कर दिया, पहला वाला जो बैक्टीरिया था उसके डीएनए को इनकॉर्पोरेट कर दिया। अब इनकॉर्पोरेट करने के बाद क्या होगा, अब ये दोनों बैक्टीरिया का सेल है, अब दोनों बैक्टीरिया का सेल है तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे भले ही लाइसो लाइटिक साइकिल फॉलो हुआ, लेकिन इस कंडीशन पे लाइटिक साइकिल फॉलो नहीं होगा। ये क्या करेगा, फिर बाइनरी फिजन करेगा, मतलब कि एक से दो, दो से चार, चार से आठ, आठ से, ठीक है, कुछ इस तरह से। तो यहाँ पे genes from the previous host bacteria, ये वाला और ये अभी वाले बैक्टीरिया का जीन है, ठीक। तो लिखा है previous bacterial DNA incorporate to the new bacterial DNA thereby transducing gene form formation of the one bacteria to the another, और यहाँ पे से हमारा बाइनरी फिजन होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम थ्योरी पढ़ते हैं। तो कहता है कि a DNA fragment is transformed from the one bacteria to the another by the virulent phage, ठीक है। वो क्या होगा, एक, एक बैक्टीरिया से दूसरे बैक्टीरिया में, अ, जो भी वायरस है वो क्या करेगा, ट्रांसफर करेगा, which follow the lytic cycle and will carry donor bacterial DNA due to the error, error maturation during the lytic cycle, ठीक है। अब वो क्यों बैक्टीरियल डीएनए को अपने में कैरी किया था वो जो वायरस था, क्योंकि वहाँ पे कुछ एरर हो गया था मैचुरेशन के टाइम, ठीक है। जब मैच्योर हो रहा था वायरल पार्टिकल तो उस टाइम पे कुछ यहाँ पे एरर हो चुका था।
तो donor bacterial gene can be transformed because chromosome is broken down in the fragment. मैंने ये रीज़न बताया था कि फ्रैगमेंट में टूट गया था वो, इसीलिए यहाँ पे वो क्या हो गया, पैक हो गया था वायरस में, ठीक। अब हम सेकेंड बात करते हैं स्पेशलिस्ट जो आपका ट्रांसडक्शन है उसके बारे में। अब ये क्या करेगा, ये हमारा लाइसोजेनिक साइकिल को फॉलो करेगा। तो ये हम आपका क्या है यहाँ पे वायरस है, वायरस के बाद ये अपना क्या किया, जो भी फेस डीएनए डीएनए है अपना डीएनए उसको अंदर छोड़ा और यहाँ पे इस बैक्टीरिया के पास दो जीन प्रेजेंट है, एक गाल जीन और दूसरा बायोजीन, ठीक है। अब ये लाइसोजेनिक साइकिल फॉलो कर रहा है, मतलब कि इनकॉर्पोरेट हो जाएगा इस बैक्टीरिया के डीएनए के साथ। तो यहाँ पे ये जो वायरस का सेल था, ठीक है, वायरस का सॉरी जो डीएनए था वो इनकॉर्पोरेट हो गया इस बैक्टीरिया के बायोजीन और गैल जीन के साथ। अब क्या होगा, अब ये जो वायरस है, ठीक है, अब ये, अब सिंपल सी बात है, ये क्या करेगा, अलग हुआ, तो यहाँ पे बैक्टीरियल गैल जीन के साथ जो वायरस का जीन है वो अलग हो गया, ठीक है। इसके पास था ना गैल जीन और बायोजीन, तो क्या किया, ये जो वायरस है अपना खुद का जो डीएनए है और यहाँ पे उसका जो गैल जीन है, दोनों को यहाँ पे कंटेन करके रखा। अब यहाँ पे क्या होगा, हम चाहें, ठीक है, हम चाहें तो ये जो लाइसोजेनिक फेज है उसको हम लिटिक में कन्वर्ट कर सकते हैं। हम उसको क्या कर सकते हैं, switch over from lysogenic to lytic stage spontaneously by the irradiation, कोई भी रेडिएशन के थ्रू उसको हम लाइटिक साइकिल में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक। अब उधर का छोड़िए, अब यहाँ पे ध्यान दीजिए कि ये गैल जीन को कंटेन किया है। अब क्या करेगा, ये लिटिक साइकिल को फॉलो कर लिया। अब लिटिक साइकिल को फॉलो करने के बाद ये क्या हो गया, बाहर निकल गया, ये वायरस का जो डीएनए है और गैल जीन बाहर निकल गया। अब अगर ये किसी दूसरे यहाँ पे बैक्टीरिया को अगर इन्फेक्ट किया, ठीक, और बाकी का जो जीन था वहाँ पे डिग्रेड हो गया बैक्टीरिया का डीएनए, तो अब ये क्या करेगा, गैल जीन पूरा कंटेन करके रखा है, ठीक, तो गैल जीन कंटेन करके रखा है। फिर यहाँ पे क्या होगा, फिर से स्पेशलिस्ट ट्रांसडक्शन फेजेस जो हैं वो क्या करेंगे, इसको अपने में फिर से उसका मैचुरेशन होगा ना, तो मैचुरेशन होगा तो अपने अंदर क्या, किस जीन को कंटेन करके रखेंगे, गैल जीन प्लस अपना खुद का वायरस डीएनए, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, ये गैल जीन था, ये बायोजीन था, ये न्यू बैक्टीरियल सेल है, तो यहाँ पे gal gene of the previous bacterial cell, इसमें पहले से गैल जीन प्रेजेंट है। तो अब ये क्या करेगा, लास्ट में ये जो फेज डीएनए है, अब इसके पास, अब ये इसके साथ जाके इनकॉर्पोरेट होगा तो डिप्लॉइड, ठीक है, क्या होगा, डिप्लॉइड तरह का यहाँ पे आपको गैल जीन देखने को मिलेगा, क्योंकि एक जेल, एक गैल जीन तो खुद ये नए बैक्टीरिया का है और दूसरा जो वायरस दूसरे बैक्टीरिया से लेके आया था, ठीक है। तो transduced bacteria cell diploid from the gal genes, ठीक है। तो ये आपका ट्रांसडक्शन ट्रांस।